नमस्कार बच्चों, Mehta Digital Classes में आपका स्वागत है। हम संस्कृत की पाठ्य पुस्तक पढ़ रहे थे, हमने दो तीन अध्याय आपके पढ़ लिए थे। आज हम पंचम पाठ पढ़ेंगे। जो पंचम पाठ है आपका वो सुक्तिमौक्तिकम्, अर्थात सुक्तियों में जो मोती हैं, जो हमारे लिए जीवन में उपयोगी है, वो आपके ये पाठ है। सुक्तियों के माध्यम से कुछ हमारे जो विद्वान थे, हमारे जो कई ग्रंथ हैं, ग्रंथों को लिखने वाले हैं, उन्होंने हमारे जीवन में उपयोग के लिए, जीवन में ढालने के लिए कई ऐसे वाक्य, ऐसे श्लोक, ऐसी सूक्तियाँ दी है जो हमारे जीवन में बहुत उपयोगी हो। तो आज हम उसी में से कुछ देखेंगे। तो देखो, प्रस्तुतो अयं पाठः नैतिक शिक्षकाणां शिक्षाणां प्रदायक रूपेण वर्तते। अस्मिन् पाठांशे विविध ग्रंथेभ्यः संग्रहणं कृत्वा नाना नैतिक शिक्षाबोधक पद्यानि गृहीतानि सन्ति। अत्र सदाचरणस्य महिमा, प्रियवाण्यः आवश्यकता, परोपकारिणां स्वभावः, गुणार्जनस्य प्रेरणा, मित्रतायाः स्वरूपं, श्रेष्ठ संगतेः प्रशंसा तथा च सत्संगतेः प्रभावः इत्यादीनां विषयाणां निरूपणम् अस्ति। संस्कृत साहित्यः नीतिग्रन्थानां समृद्धा परम्परा दृश्यते। अत्र प्रतिपादिक्षाणाम् अनुगमनं कृत्वा जीवन साफल्यं कर्तुं शक्नुमः। अब देखो, प्रस्तुत अयं पाठ है, प्रस्तुत जो ये पाठ है वह नैतिक शिक्षाणाम, नैतिक शिक्षा के लिए प्रदायक रूपेण वर्तते है, अर्थात नैतिक शिक्षा को प्रदान करने वाले के रूप में है। अर्थात हमारे जीवन में जो नैतिक गुण है, हमारे जो नैतिक गुण है, नैतिक शिक्षा हमारे को वो देने वाला है। अस्मिन् पाठांश से, इस पाठ के अंश में विविध ग्रंथेभ्य संग्रहणं कृत्वा, विभिन्न ग्रंथों से संग्रह करके नाना नैतिक शिक्षा बोध पदानि, अनेक प्रकार के शिक्षक जो शिक्षा देने वाले, ज्ञान बढ़ाने वाले जो पद्य हैं, उनको गृहीतानि सन्ति, ग्रहण किया गया है, अर्थात लिया गया है। अत्र सदाचरणस्य महिमा, यहाँ पर सदाचार की महिमा, प्रियवाण्यः आवश्यकता, प्रियवाणी बोलने की आवश्यकता, परोपकारिणाम स्वभाव है, परोपकारी व्यक्तियों का स्वभाव, गुणार्जनस्य प्रेरणा, गुण को अर्जन करने की प्रेरणा, मित्रताया स्वरूपम, मित्रता का स्वरूप, अर्थात किस प्रकार की मित्र होने चाहिए, श्रेष्ठ संगते प्रशंसा, अच्छे व्यक्तियों की संगति की प्रशंसा, तथा च सत्संगति प्रभाव है, और सत्संगति के प्रभाव इत्यादि नाम विषयाणाम, इत्यादि प्रकार के विषयों का निरूपणम अस्ति, निरूपण किया गया है, लिखा गया है, बताया गया है। संस्कृत साहित्य नीति ग्रंथानाम समृद्धा परंपरा दृश्यते। संस्कृत साहित्य में नीति ग्रंथों की समृद्ध परंपरा अर्थात बहुत ही श्रेष्ठ ज्ञान देने वाली परंपरा दिखाई देती है। तत्र प्रतिपादित शिक्षाणाम अनुगमनम, तत्र वहां पर प्रतिपादित शिक्षकाणाम शिक्षाणाम अनुगमनम कृत्वा हमें उन व्यक्तियों के अथवा जो उत्तम श्रेष्ठ पुरुष हैं उनका अनुगमन अर्थात उनका संपर्क हो या उनके बताए हुए रास्तों पर चल करके जीवन साफल्यम कर्तुम सक, कर्तुम शक्नुमः, जीवन को सफल कर सकते हैं, अर्थात हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। अब देखो, प्रथम आपके श्लोक दे रखा है। प्रथम श्लोक है, आपको उच्चारण करना है। व्रतम यत्नेन संरक्षेत वित्तम एति च याति च अक्षिणो वित्ततक्षिणो व्रतस्तु हतो हतः। एक बार पुनः बोलेंगे, व्रतम यत्नेन संरक्षेद वित्तम एति याति च अक्षिणो वित्ततः क्षिणो व्रतस्तु हतो हतः। अब ये आपके जो श्लोक है, सूक्ति है, वो मनुस्मृति में से ली गई है, ये आपके ग्रंथ है। एक बार हम इसका अन्वय देखते हैं। अन्वय आपके आगे वाले प्रश्न के अंदर दे रखा है। अन्वय का अर्थ होता है श्लोक को व्यवस्थित करना जिससे हम अर्थ निकाल सके कर्ता कर्म करण के अनुसार, ठीक है ना। तो देखो, व्रतम यत्नेन संरक्षेत वित्तम एति च याति च वित्ततः क्षीणः अक्षीणः व्रततः तु हतः हतः। अब देखो, व्रतम, व्रतम का मतलब होता है आचरण। व्रतम का मतलब क्या होता है? आचरण। यत्नेन यानी प्रयत्न पूर्वक, संरक्षित संरक्षणा करनी चाहिए, रक्षा करनी चाहिए, अर्थात व्यक्ति को अपने आचरण की प्रयत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए। वित्तम एति च याति च, अर्थात वित्तम यानी धन की नहीं, वित्तम का मतलब क्या होता है? धन। एति च याति च, क्योंकि वित्तम एति या च याति च, वित्तम यानी धन तो एति यानी आता है और च याति च और चला जाता है, याति का मतलब चला जाना, चले जाना, ठीक है ना। वित्ततः क्षीण अक्षीण, वित्तता यानी धन से, क्षीण यानी क्षीण व्यक्ति, धन गए हुए व्यक्ति, अक्षीण बिना कोई क्षण वाला, क्षीण वाला है। व्रततः क्षीण है अर्थात आचरण से क्षीण जो व्यक्ति है तो हता हत है यानी उसका सब कुछ चला गया है, अर्थात उसके पास में ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर उसका आचरण चला गया है तो सब कुछ उसका हता हत है, नष्ट हो चुका है।
यानी नष्ट होना। तो श्लोक में क्या कहा गया है कि व्यक्ति को अपने आचरण की प्रयत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि धन तो आता और जाता रहता है। वित्ततः क्षीण अक्षीण, वित्त से यानी धन से जो क्षीण व्यक्ति है, धन के बिना जो व्यक्ति है वह अक्षीण है, उस वो बिना किसी क्षीण वाला है, अर्थात उसका कुछ भी नहीं गया है। और व्रतम क्षीण है, अगर व्रत यानी जो आचरण चला गया है तो हत हत अर्थात वो सब कुछ उसका नष्ट हो चुका है। तो व्रत का मतलब क्या होता है? आचरण, ठीक है ना। तो यह आपको ध्यान में रखना है। अब इसमें आपके संदर्भ एक वो भी आता है, प्रसंग आता है, तो प्रसंग अभी मैं आपको लिखा दूंगा, लगभग सब में आपके एक सेम श्लोक में जो है वो सही आएगा एक में, तो अभी लिखा देता हूं मैं आपको। अब दूसरा श्लोक देख लीजिए आप। श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुताम चेवावधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेषां न समाचरेत। एक बार पुनः बोलेंगे, श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुताम चेवावधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेषा न समाचरेत। अब यह आपके विदुर नीति है। विदुर आपके महाभारत में जो विदुर जी थे उनके द्वारा बताए हुए नीतियों के अनुसार यह है। तो आपको इसको एक बार अन्वय देखो, इसका अन्वय देखो, दूसरे श्लोक का अन्वय देखो। धर्म सर्वस्वम श्रूयताम श्रुत्वा च एव एव धार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेशाम न समाचरित। अब देखिए, धर्म सर्वस्वम अर्थात धर्म, अर्थात आपका जो कर्तव्य है, जो आपका धर्म के प्रति, जो धर्म के अनुसार कर्तव्य, आपको क्या करना चाहिए उसको सूर्यताम यानी सुनना चाहिए। सूर्यताम का मतलब कोई हो गया सुनना चाहिए, चाहिए। श्रुत्वा सुनकर, च एव अवधार्यताम, एव च और उसको ही अवधार्यताम धारण करना चाहिए हमें। अर्थात धर्म से संबंधित जो हमारा कर्तव्य है उसको हमें सुनना चाहिए और सुन करके उसको धारण, अवधार्यताम धारण करना, अवधार्यताम धारण करना चाहिए। आत्मन है प्रतिकूलानि, आत्मन यानी स्वयं के, प्रतिकूलानि विपरीत, स्वयं के विपरीत, परेशाम न समाचरित, परेशाम यानी दूसरों के साथ में, चाहे सम आचरित उसके समान ही आचरण करे व्यक्ति। अर्थात ऐसा कोई आचरण नहीं करे, ऐसा कोई कार्य नहीं करे जो स्वयं को बुरा लगे। अगर कोई दूसरा हमारे साथ में ऐसा व्यवहार करे तो हमें बुरा लगे, हमें ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए। हमें ऐसा व्यवहार करना चाहिए कि जो हमें दूसरा अगर हमारे साथ कोई करे तो वो हमें अच्छा लगे, तो हमें दूसरे के साथ भी ऐसा ही व्यवहार करना चाहिए। एक बार पुनः देख लीजिए आप।
धर्म सर्वस्वम श्रूयताम श्रुत्वा च एव अवधार्यताम। धर्म के संबंधित जो आचरण है, जो कर्तव्य हमारे, उसको हमें सुनना चाहिए और सुन करके अवधार्यताम, उसको हमें धारण करना चाहिए अपने जीवन के अंदर, आ, उसको लगाना चाहिए, लाना चाहिए। क्योंकि आत्मन प्रतिकूलानी, अपने से प्रतिकूल परेशान न समाचरित, अगर कोई हमें प्रतिकूल लगने वाला कोई ऐसा कार्य हो, वैसा हम दूसरे के साथ में कभी नहीं सम आचरित, उसके समान आचरण हम कभी भी नहीं करें। अर्थात हम दूसरे के साथ में भी ऐसा ही आचरण करें जो कि हमें अच्छा लगता हो। ठीक है बेटे, आगे देखिए चौथा तीसरा श्लोक देखिए। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः, तस्मात् तदेव वक्तव्यं वचने का दरिद्रतः। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः, तस्मात् तदेव वक्तव्यं वचने का दरिद्रतः। अब आपके चाणक्य नीति से था, ऊपर वाला विदुर नीति जैसा, यह आपके चाणक्य थे, उनके जो ग्रंथ है उनसे लिया गया है कि प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् तदेव वक्तव्यम वचने का दरिद्रतः। आगे देखिए, इसका भी हम एक बार अन्वय देख लेते हैं। सर्वे जन्तवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति तस्मात् तत् एव वक्तव्यम वचने दरिद्रतः का, यह आपका अन्वय है। अब देखो, सर्वे जंतवः, सर्वे यानी सभी, जंतव यानी प्राणी, सभी प्राणी प्रिय वाक्य प्रदानेन है, प्रिय वाक्य प्रदान करने से अर्थात प्रिय वाक्य बोलने से तुष्यन्ति यानी प्रसन्न होते हैं। तुष्यन्ति का मतलब होना है प्रसन्न होते हैं, प्रसन्न होते हैं। तो सभी प्राणी प्रिय वाक्य बोलने से, प्रिय वाक्य, प्रिय वाक्य में प्रिय बातों से प्रसन्न होते हैं। तुष्यन्ति यानी प्रसन्न होते हैं या संतुष्ट होते हैं, आप ये सब भी कह सकते हो, संतुष्ट होते हैं। तस्मात् तब, तत् एव वक्तव्यम, वैसा ही बोलने में, तत् एव उसी प्रकार बोलने में या वैसे ही वचन बोलने में, वक्तव्यम वचन है का दरिद्रता, वचनों में दरिद्रता कैसी, अर्थात कैसी दरिद्रता, मीठा बोलने में कंजूसी, दरिद्रता का मतलब आप कह सकते हो कंजूसी से, अर्थात सभी जंतु प्रिय वाक्य बोलने से संतुष्ट होते हैं, प्रसन्न होते हैं। तस्मात् तत्, तस्मात् यानी तस्मात् का मतलब तब, यानी अगर हम अतः एस इस प्रकार से तब, तत् एव उसी प्रकार के एव यानी ही वक्तव्यम बोलना चाहिए, हमें वैसा ही बोलना चाहिए कि हमें प्रिय ही बोलना चाहिए, हम ऐसा कठोर क्यों बोले? वचने का दरिद्रता, तो हमें ऐसे प्रिय वचनों में, जो प्रिय वाक्यों के अंदर किस प्रकार के दरिद्रता था, कंजूसी हमें क्यों रखनी चाहिए? हमें हमेशा ऐसा ही वाक्य बोलना चाहिए जिससे सभी लोग संतुष्ट हो, हमसे प्रसन्न हो। ठीक है बेटे, आगे देखिए चतुर्थ श्लोक देखिए। पिबन्ति नद्यः स्वमेव नाम्भ स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः नादन्ति सस्यं खलु वारिवाहा परोपकाराय सतं सतां विभूतयः। पिबन्ति नद्यः स्वमेव नाम्भ स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः नादन्ति सस्यं खलु वारिवाहा परोपकाराय सतां विभूतयः। अब आपके ये श्लोक है वो सुभाषित रत्न भंडारगारम नाम का जो ग्रंथ है, सुभाषित है, उसमें से लिया गया है। तो हमें इसका एक बार अन्वय देखना है। देखो, नद्य स्वयं एव अम्भ न पिबन्ति, वृक्षा स्वयं फलानि न खादन्ति, वारिवाहा खलु सस्यं न अदन्ति, सताम विभूतयः परोपकाराय एव भवन्ति, अर्थात परोपकाराय ये एव भवन्ति। अब देखो हमें श्लोक देखना है, हमें हिंदी हिंदी अर्थ देखना है श्लोक का। नद्या यानी नदियां, नद्या का मतलब क्या हो गया? नदियां। स्वयं, स्वयं जो है वो एव ही अंभ, अंभ यानी जल, अंभ का मतलब हो गया जल, न पिबंती नहीं पीती है, पिबंती का मतलब पीती है, अर्थात नदियां स्वयं जल को नहीं पीती है। न अंभ पिबंती ही, स्वयं नदियां जल को नहीं पीती है। वृक्ष स्वयं, वृक्ष जो हैं वे स्वयं फलानि यानी फलों को न खादंती नहीं खाते हैं। वारिवाहा, वारिवाहा का मतलब होता है बादल। खलु या निश्चित रूप से, सस्यम ना, अब यहां पे हम सस्यम का ले सकते हैं हम, यानी अन्न को अन्न कह सकते हैं हम उसको। सस्यम का अर्थ क्या हो जाएगा? अन्न हो जाएगा यहां पर। यानी बादल क्या करते हैं? वर्षा करते हैं, और वर्षा से क्या अन्न उत्पन्न होता है। तो सस्य का मतलब क्या हो गया? अन्न। न अदंती ग्रहण करते हैं, अदंती का मतलब क्या हो गया? ग्रहण करते हैं या खाते हैं, उसको खाते भी कह सकते हैं या ग्रहण करना कह सकते हैं।
अब तो और सताम विभूतय, सताम यानी सज्जन व्यक्तियों की विभूतय यानी संपत्तियां, परोपकाराय परोपकार के लिए होती है, दूसरे के उपकार के लिए ही होती है। अब एक बार और देख लिए, नद्या स्वयं एव अम्भ न पिबंती, नदियां स्वयं अपने जल को नहीं पीती है। वृक्षा स्वयं फलानि न खादंती, वृक्ष स्वयं अपने फलों को नहीं खाते हैं, अर्थात उनके फलों को कौन खाते हैं? प्राणी खाते हैं, जंतु खाते हैं, सभी व्यक्ति खाते हैं, स्वयं नहीं खाते हैं। वारिवाहा खलु सस्यम न अदंती, वारिवाहा यानी जो बादल होते हैं वो खलु यानी निश्चित रूप से, खलु एक अव्यय है, सस्यम न अदंती यानी अपने द्वारा उगाया हुआ अन्न है जो, क्योंकि जल वहन करने वाले बादल जो हैं वो स्वयं के द्वारा जब उगाया हुआ जो अन्न है, अपने द्वारा उगाया हुआ अन्न है, उसको न अदंती नहीं खाते हैं। सताम विभूतय सज्जन व्यक्तियों की जो संपत्तियां होती है वो परोपकाराय एव भवन्ति, परोपकार के लिए होती है, दूसरों की उपकार के लिए ही होती है। अब आपके चार श्लोक हो गए। अब देखो हिंदी अर्थ आपको लिखना है। अब आपको प्रसंग बता देता हूं मैं आपको प्रसंग आपको संस्कृत में लिखो तो कैसे लिखना है। देखो, प्रस्तुत अयम पद्यांश अस्माकं पाठ्यपुस्तकं पाठ्यपुस्तकस्य उद्धृतो अस्ति, हमारी पाठ्यपुस्तक से लिया गया है, ठीक है ना। आपको ये आपको लिखना है इतना ही केवल, ठीक है ना। और श्लोक के बारे में लिखना होता है तो थोड़ा वो श्लोक के लिए लिख दो। जैसे प्रथम श्लोक किससे संबंधित है? प्रथम श्लोक आपके मनुस्मृति से संबंधित है। प्रस्तुत श्लोके व्रतम विषये कथ्यते, व्रतम यानी आचरण के विषय में कहा गया है। तो आगे आप हिंदी सरलार्थ वगैरह लिख दो आप। दूसरा आपके श्रूयताम धर्म यानी आपके स्वयं के प्रतिकूल वचनों के बारे में कहा गया है। तीसरा प्रिय वाण्य या प्रिय वाक्य विषय कथ्यते, और चतुर्थ आपका परोपकार से विषय कथ्यते। तो आपको इस प्रकार लिखना है। धन्यवाद बच्चों। आपको हिंदी सरलार्थ इसका अपने पाठ्य पुस्तक से उत्तर पुस्तिका में लिखना है, ठीक है ना। और साथ में कठिन शब्द भी आपको इसमें से हल करने हैं। धन्यवाद बच्चों।